आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने money view एप्लीकेशन से loan लिया हुआ है और आप अपने loan का स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि money view एप्लीकेशन का loan का जो स्टेटमेंट है वो कैसे हम डाउनलोड करते हैं। दोस्तों money view अपने एप्लीकेशन के अंदर एक से बढ़कर एक नए नए अपडेट डाल रहा है। सो गाइस, अभी कुछ टाइम पहले एक नया अपडेट आया है money view एप्लीकेशन के अंदर, जिसके ज़रिए आप loan का स्टेटमेंट बड़ी ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको money view एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, money view एप्लीकेशन में मेरा जो loan है वो पंद्रह हज़ार रुपये का एक्टिव है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हालांकि एक बात मैं आपको बता दूं, जब आप loan लेते हो तो loan का जो स्टेटमेंट होता है वो आपकी रजिस्टर्ड जीमेल आईडी पे पहले ही सेंड कर दिया जाता है। लेकिन इन केस अगर आप चाहते हैं भैया फिर से स्टेटमेंट डाउनलोड करना, तो फिर आपको money view ऐप को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो loan होगा वो यहाँ पर शो कर रहा होगा। दोस्तों इसमें मैं आर्टिकल नहीं कर सकता, अगर आर्टिकल करूँगा तो स्क्रीन ब्लैक हो जाएगी, आपको ऐसे ही समझना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जब आपका loan एक्टिवेट दिखाई दे जाए तो उसके बगल पे एक आपको तीर का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आ जाएगा money view एप्लीकेशन का loan. दो फीचर्स नीचे ऐड किए जिसमें लिखा है व्यू ईएमआई डिटेल्स। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो हम अपनी ईएमआई डिटेल्स देख सकते हैं और नीचे क्लिक करेंगे डाउनलोड loan स्टेटमेंट। इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा जो स्टेटमेंट है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों ये जो स्टेटमेंट है दो मिनट के अंदर आपके, अ, रजिस्टर्ड जीमेल आईडी पे मेल कर दिया जाएगा या फिर आपके जो है फाइल में सेव कर दिया जाएगा पीडीएफ के रूप में, ठीक है। तो आप इसको पीडीएफ के रूप में देख सकते हो। तो दोस्तों बड़ी ही आसानी से आप यहां से money view एप्लीकेशन का आप loan स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हो और उसको चेक कर सकते हो, देख सकते हो। दोस्तों ये money view एप्लीकेशन के अंदर नया अपडेट आया है, अगर आपके में नहीं आ रहा हो तो आप एक काम करें, अपने ऐप को अपडेट करें ताकि जल्दी से जल्दी ये जो अपडेट है आपके पास भी आ जाए। सो मेरे भाई वीडियो में बस इतना ही रहेगा, हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।